मुझार नमस्कार मैं सुर्ज कुमार और आप देखेंगेंगे परपो HDM ने विठाईयों के संपल लिए है और की कारवाई दिवाली का समय है और मिलावत परी की वारदा ज्यादा ही हो रही है इसलिए HDM ने रूटेंग कारवाई वे कालावाली मंडे की मिठी विठाईयों कारवाई पर शाप दिए साथ ही HDM से दुर्भयाद का मामला विस्वाई है आपको बता दे कि आज कालावाली के HDM बिजंदर सम्होटा ने तिपावली के तिहार को लेकर के खादे है आपको तिवाद श्वास्ते विभाद के अधिकारियों के साथ मिल करके सबसे उलोन पहले उनने सहर की लवली स्वीट्स पर कारवाई कि जहां पर उनने देखा कि एक मिठाई की दुकान में मिठाई के साथ साथ डिब्बे का वजन भी तोला जा रहा है जिसे लोगों को चंपत लगाई जा रही है और सबसे एहम बात ये रही है कि दुकान पर करीब 400 लीटर डिजल देख करके HDM ने दुकान के इस बारे में स्पेस्टिकर्ड मांगा है कि 400 लीटर जो डिजल था वो एक ही जिगेंपर और इतना सारा दुकान के अंदर आखिर आया कहां से जिसके लिए दुकानदार से उन्होंने लिखत में जबा मांगा है जब HDM ने स्पेस्टिकर्ड मांगा तो HDM के साथ दुर विहार किया गया इसी बात से वोई नारा जो करके कारवाई करते हुए तुरंत कलावाली थाना प्रभारी को बुना करके दुकानदार पर कारवाई करने के रादेश दिये वोई दुकानदार दुआरा बार बार अपनी गलती मान लेने के बात में HDM और दोतंदार के बीच का मामला शान्त हो पाया सबसे पहले तो HDM विजंदर सिंग हुड़ा दुआरा सबी अधिकारियों को कारवाई करने की निर्देश देने और फिर एक ही सेकंड में सिर्फ गलती माल देने पर छोड़ देने मंडी में चर्चा का विशा बना हुआ है वहीं HDM से जब बात की गई तो उन्होंने बताया कि मिठाईयों के सैंपल लिये गए है और जो लवली स्कुट्स पर 400 लिटर के करीब डीजल मिला है उसको खाद्यापूर्ती विभाग नेजब्द कर कारवाई सुरू करती है बाखी की आग्ये की कारवाई भी खाद्यापूर्ती विभाग करेगा वहीं देखने वाली बात यह है कि विभाग सिर्फ दिपावली के मोखे तर लिए कारवाई करने के दिए काना भूड्ती क्यों करता है जबकिं मिठहीया तो पूरा साल विफ्ति है chem. और समय समय पर क्योंकि क्यारवाई की जाती है तो दाल में कुछ प्राथ भी नज़र आता है भर इसका जवाब तो प्रसाशनिक अदिकारें के अलावा दूसरा कोई नहीं कर दे सकता पूरा साल मिठाईवा भूंती भी है और दिखती भी है लेकिन कारवाई के नाम पर सिर्फ खाना पूरती होती है इसी के साथ आप देख रहे हैं कलावाली पल-पल से विवर भुटता की ये खासती है पर अब लगो ने सकते हैं।